इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल कर्नाटक में उपजे हिजाब कंट्रोवर्सी के विवाद से संबंधित है। आप जीएस पेपर वन और जीएस पेपर सेकंड के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? कर्नाटक के उडुपी डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज प्रशासन ने इन छह लड़कियों को जिन्होंने हिजाब पहना हुआ था, इनको कॉलेज में एंटर करने से रोक दिया। कॉलेज प्रशासन का यह कहना था, ये जो छह लड़कियाँ हैं, ये यूनिफॉर्म संबंधित जो कोड है उनका उल्लंघन कर रही हैं, इस वजह से हम आपको कॉलेज में एंटर नहीं होना दे सकते। हालाँकि बाद में ये कॉलेज के गेट के सामने धरने पर बैठ गई थी और फिर उसके बाद कॉलेज प्रशासन ने ये कहा कि हम आपको कॉलेज में तो बैठने देंगे, लेकिन क्लास नहीं लगाने देंगे अगर आप इस प्रकार से यूनिफॉर्म कोड का उल्लंघन करोगे। अब क्वेश्चन ये उठ जाता है, क्या ये आर्टिकल नंबर 25 यानी जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन संबंधित फंडामेंटल राइट है, क्या ये उसका उल्लंघन है या फिर नहीं है? मतलब इस प्रकार से इन लड़कियों को जिन्होंने हिजाब पहना हुआ है, इनको कॉलेज एंटर करने से रोकना, क्या ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन का वायलेशन है, फंडामेंटल राइट का वायलेशन है या फिर नहीं है? जानने के लिए सबसे पहले तो देखो हम आर्टिकल 25 सेक्शन 1 देख लेते हैं। आर्टिकल 25 सेक्शन 1 बोलता है freedom of conscience and the right freely to profess, practice and propagate religion. ये देखो नेगेटिव लिबर्टी संबंधित कंसेप्ट है। नेगेटिव लिबर्टी मतलब स्टेट ये इंश्योर करेगा कि कोई पर्सन जब अपना धर्म प्रैक्टिस कर रहा है तो उसके धर्म को प्रैक्टिस करने संबंधित अधिकार में किसी प्रकार का कोई इंटरफेरेंस ना हो। लेकिन जैसे कि देखो सभी फंडामेंटल राइट्स में कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस हैं, इसमें भी एक्सेप्शंस दी गई हैं। स्टेट जो है वो इस राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है कुछ ग्राउंड्स पे, जैसे public order, decency, morality, health और दूसरे स्टेट इंटरेस्ट। तो ये है आर्टिकल नंबर 25। अब यहां पर देखो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है, आप थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। जब इस प्रकार का कोई केस आता है ना कि जैसे हिजाब वाली कंट्रोवर्सी है, क्या ये आर्टिकल नंबर 25 का वायलेशन है हिजाब वाली लड़कियों को कॉलेज में एंटर करने से रोकना? तो ना इसमें यह देखा जाता है ये जो प्रैक्टिस है जिसको रोका जा रहा है, क्या ये उस धर्म की एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है? अगर देखो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस को रोका जाता है तो तो जाहिर तौर पर ये आर्टिकल नंबर 25 यानी फ्रीडम ऑफ रिलीजन का उल्लंघन हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कोई सिख पर्सन है, सिख स्टूडेंट है या फिर सिख पब्लिक गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है, उनको किसी प्रकार की कोई गाइडलाइन नहीं दी जा सकती कि आप अपना सर कैसे ढकेंगे। क्यों? क्योंकि देखो सिख धर्म में साफ तौर पर यह बोला गया है कि वो केस नहीं कटवा सकते, तो केस ना कटवाना सिख धर्म में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है। तो अगर उनको रोका जाता है, पर्टिकुलर गाइडलाइन दी जाती है कि आप बाल कटवाइए या फिर सिर को ऐसे ढकिए, तो ये साफ तौर पर आर्टिकल नंबर 25 का वायलेशन होगा।
लेकिन अब पैरेलली इसको आप कंपेयर कीजिए हिजाब कंट्रोवर्सी से। क्या हिजाब पहनना ये इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है? अगर देखो ये इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है तो तो ये साफ तौर पर आर्टिकल 25 का वायलेशन हो जाएगा। लेकिन अगर हिजाब पहनना इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है तो फिर ये आर्टिकल 25 का वायलेशन नहीं होगा। अब एक बड़ा क्वेश्चन ये भी उठ जाता है कि ये डिसाइड कौन करता है कि पर्टिकुलर प्रैक्टिस ये किसी धर्म की एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, उस धर्म में बिल्कुल कोर की प्रैक्टिस है या फिर नहीं है, ये कौन डिसाइड करता है? पंडित डिसाइड करते हैं, मौलवी डिसाइड करते हैं या फिर पाठी डिसाइड करते हैं, कौन डिसाइड करता है? आपकी तीनों गैस गलत है। ये डिसाइड किया जाता है हायर कोर्ट के द्वारा। हायर जुडिशरी का हमारे देश में क्रिटिसिज्म भी होता है कि भैया आपको कैसे पता लगेगा कि कोई प्रैक्टिस जो है वो किसी धर्म की एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है या फिर नहीं है। लेकिन हायर जुडिशरी हमारे देश में डिसाइड करती है। जैसे 2004 में ना सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दिया था, आनंद मार्गा एक सेक्ट है, इस सेक्ट के लोगों के द्वारा ना तांडव डांस परफॉर्म किया जाता था पब्लिक स्ट्रीट्स में। उनको सरकार ने रोका तो उन्होंने कहा हमें आप रोक नहीं सकते, ये आर्टिकल 25 का उल्लंघन हो जाएगा क्योंकि हम सिर्फ अपने धर्म को मान रहे हैं, अपने धर्म को प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो मामला पहुँचा था सुप्रीम कोर्ट के सामने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था अरे भैया ये तांडव डांस परफॉर्म करना आपके सेक्ट की एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, तो आप ये नहीं परफॉर्म कर सकते। तो आपको अगर तांडव डांस सड़कों पर परफॉर्म करने से रोका जाता है तो ये आर्टिकल 25 का उल्लंघन नहीं होगा क्योंकि आपके सेक्ट में तांडव डांस परफॉर्म करना ये बिल्कुल जरूरी रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। ठीक इसी प्रकार से सुप्रीम कोर्ट की तीन जजेस की बेंच ने 2016 में एक वर्डिक्ट दिया था। एयरफोर्स में एक मुस्लिम एम्प्लॉय थे जो अपनी दाढ़ी लंबी रखना चाहते थे, लेकिन एयरफोर्स के रूल्स के अनुसार regulation number 425 of armed force regulation 1964 के अनुसार आप लंबे बाल नहीं रख सकते अनटिल एंड अनलेस आपके धर्म में फेस को सेव करने से या फिर बाल कटवाने से रोका गया है, जैसे कि सिख धर्म में रोका गया है, तो उनके लिए तो छूट है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की तीन जजेस की बेंच को यही डिसाइड करना था क्या इस्लाम में भी बाल कटवाने से दाढ़ी लंबी करने को कहा गया है या फिर सिर्फ ये डिजायरेबल है। एक होती है एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस, आप कर ही नहीं सकते, मतलब जैसे सिख धर्म में साफ तौर पे मना कर दिया गया है कि आप बाल कटवा ही नहीं सकते। दूसरी तरफ एक होता है कि अगर आप बाल नहीं कटवाते हो तो डिजायरेबल है, अच्छी चीज है। तो उस समय ना सुप्रीम कोर्ट ने सलमान खुर्शीद जो पहले लॉ मिनिस्टर भी थे, कांग्रेस के लीडर हैं, इनसे पूछा गया कि आप बताइए क्या इस्लाम में दाढ़ी लंबी रखना क्या ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है? तो इन्होंने ये कहा, देखो इस मुद्दे पर ना अलग अलग इंटरप्रिटेशन है, जिसमें से एक ये है, अगर आप बियर्ड यानी दाढ़ी अगर रखते हो तो ये डिजायरेबल है, ये अच्छी चीज है। तो उस समय देखो सुप्रीम कोर्ट की ये तीन जजेस की बेंच थी ना 2016 में, बेंच के सामने कोई इनफ एविडेंस नहीं प्रस्तुत किया जा सका कि बियर्ड रखना इस्लाम में बिल्कुल एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है। तो इनफ एविडेंस जब नहीं प्रस्तुत किया जा सका तो फिर सुप्रीम कोर्ट की तीन जजेस की बेंच ने फैसला दिया उस मुस्लिम एयरफोर्स एम्प्लॉय के अगेंस्ट। कहा गया उनको यानी पिटिशनर को कि आपको एयरफोर्स के जो रूल्स हैं उनको मानना पड़ेगा। जैसे देखो ये जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई ना उडुपी में, उसके बाद कुछ हिंदू लड़के भी इस प्रकार से गले में स्कार्फ लपेट कर आने लगे। तो ये देखो हिंदू धर्म में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है इस प्रकार से गले में स्कार्फ लपेटना। तो ऐसे लड़कों को कॉलेज में एंटर करने से रोकना ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन के अगेंस्ट नहीं है, क्योंकि गले में स्कार्फ लपेटना ये हिंदू धर्म में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। तो घूम फिर के जो बात है वो इसी पॉइंट पर आ जाती है, क्या हिजाब पहनना इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है या फिर नहीं है? और ये कौन डिसाइड करेगा? ये डिसाइड किया जाएगा हमारे देश में जुडिशरी के द्वारा, यानी हायर कोर्ट्स के द्वारा। जुडिशरी ये डिसाइड करेगी इस्लाम के जानकारों से कंसल्ट करने के बाद कि हिजाब जो है वो इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है या फिर नहीं है। तो ये पूरा इशू हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे।